इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Anuja Triver Syrup एक आयुर्वेदिक सिरप है जो फ्लू, खांसी, गले में दर्द, पुराने बुखार और टाइफाइड के लक्षणों को शांत कर सकता है। इसके अलावा ये बुखार की जटिलताओं से तुरंत राहत देता है, बुखार के बाद की कमजोरी को कम करता है और बुखार की पुनरावृत्ति को रोक सकता है। ये बार बार होने वाले संक्रमणों को रोक सकता है और तापमान को कम करता है। इसमें एंटीपायरेटिक और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुणों के साथ इम्यूनोमॉड्यूलेटिंग गुण होते हैं। ये रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ाता है और संक्रमण और एलर्जी से बचाता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, ये सिर्फ बुखार, फ्लू, खांसी, गले में दर्द, पुराने बुखार और टाइफाइड के मामले में राहत देने और कम करने में मदद कर सकता है। दो, ये बुखार के बाद की कमजोरी और पुराने बुखार की पुनरावृत्ति को कम कर सकता है। तीन, ये सूत्रीकरण शरीर को संक्रमणों से लड़ने से रोक सकता है और मदद कर सकता है क्योंकि यह शरीर की प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। चार, इसमें एंटीपायरेटिक और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो शरीर के उचित कामकाज में मदद कर सकते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।